शिरी शिवाय नमस्तू ब्याम हर हर महादेव शिव शिक को जल चड़ाने का सही तरीका क्या होता है? सबसे पहले शिवलिंग पे जब भी हम जल चड़ाएं उत्तर की और मुख करके हमें शिवलिंग पर जल चड़ाना चाहिए तो डारिक शिवलिंग पर जल नहीं जड़ाना चाहिए सबसे पहले जो जल अधारी होती है शिवलिंग के जो चरण होते हैं वहाँ पे हमें जल चड़ाना चाहिए जल अधारी में जो राइट साइड जो हमारे साइड वाला जो साइड होता है वो राइट साइड में गणिशी का स्थान होता है वहाँ पे जल चड़ाएं फिर लेफ्ट साइड में कार्टिकेजी का स्थान होता है वहाँ जल चड़ाना चाहिए बीच की जो मोटी लाइन होती है अशोक सुंदरी का स्थान होता है वहाँ जल चडाना चाहिए फिर मातर जगत जन्नी के हस्त कमल जो गोल, कटी भाग होता है वहाँ जल चडाएं और पाँचवा जो जल है वो आप शिवलिंग पर समरपित करें फिर यदि उपर जलाधारी दी गई है तो उपर जलाधारी में भी आप जल चडाएं इस तरीके से जल जो चड़ाया जाता है वो शिवजी उसे सुईकार करते हैं जब हम उपर जलाधरी पर जल चड़ाते हैं तो जितनी देर तक जल की धार शिवजी पर जाती है उतना ही परमसुख हमारे जीवन में होता है ऐसे ही और वीडियोज के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए हर हर महादेव शिरी शिवाई नमस्तु भ्याम